Hello friends, welcome back to our channel. तो आज मैं आई हूँ nursery, और फ्रेंड्स nursery के लिए हम लोग घर से नहीं निकले थे, लेकिन घूमते घूमते हम लोग इधर आ गए हैं। संडे है, आज ही छुट्टी रहता है, तो आज ही हम लोग घूमने के लिए इधर आए हैं। और इधर एक nursery दिख गया है हम लोग को। और फ्रेंड्स हमारे शहर में ही काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं और पता नहीं चलता है। हमेशा मैं एक रोड किनारे की nursery से पौधा लेती थी। रोड किनारे काफ़ी लोग लगाते हैं nursery, तो वहीं से मैं हमेशा पौधा लेती थी। लेकिन आज हम लोग एक स्कूल आए हैं और वहाँ पर ये बहुत बड़ी nursery है, सरकारी nursery है। और बिल्कुल शाम हो गया है फ्रेंड्स, लगभग 6 साढ़े 6 हो रहा है, तब हम लोग इधर आए हैं। और जैसे ही हम लोग पीछे nursery में वीडियो लेना शुरू किए तब तक पूरा अंधेरा हो गया, तो ज़्यादा तो वीडियो नहीं ले पाई हूँ। ब्राइटनेस ऑन करके कैसे कैसे थोड़ा सा वीडियो ली हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा nursery है। और एक पार्ट ही मैं इसका दिखा रही हूँ इस वीडियो में, बहुत बड़ा है, तो आप लोग भी आके यहाँ visit कर सकते हैं। बहुत बड़ा nursery है। और देखिए इधर कितना पौधा लगा हुआ है, बिल्कुल जंगल सा है। अंदर जाने में भी डर लग रहा था, बहुत अंधेरा सा था। लेकिन मैं अपने हस्बैंड के साथ गई थी तो अंदर भी हम लोग चले गए थोड़ा। और देखिए इतना बड़ा बड़ा पौधा है और इतना अच्छा फ्लावरिंग हुआ है और बहुत सारा सीडलिंग भी लगा हुआ है। और देखिए इधर कोलियस कितना सुंदर लग रहा है और बिल्कुल जंगल का लुक है ये, आप लोग भी देख सकते हैं। और पूरा मैं वीडियो अच्छा से नहीं ले पाई, बिल्कुल धुंधला धुंधला सा आया हुआ है फ्रेंड्स। और देखिए इधर सब सीड लगे हुए हैं, सब सीडलिंग हुआ है, काफ़ी सीडलिंग हुआ है। मैं किसी दूसरे दिन आऊँगी तो पूरा अच्छा से क्लियर वीडियो लूँगी। और देखिए बहुत ज़्यादा फ्लावर यहाँ पर है, लगभग सारे फ्लावर हैं यहाँ पर। और रेट भी बिल्कुल सही है, फिक्स रेट है, ना किसी के लिए कम होता है ना ज़्यादा होता है, फिक्स रेट में ही पौधा मिलता है यहाँ पर। सब एक ही बराबर जो भी लेते हैं उनको मिलता है पौधा। तो मैं ज़्यादा तो नहीं ले पाई फ्रेंड्स, लेकिन सुंदर सुंदर फ्लावर का कुछ नज़ारा लेकर मैं अपने कैमरे में ले ली। और देखिए कितना अच्छा पिंक वेरीगेटेड हिबिस्कस है, तो बहुत अच्छा इसका कलर था, इसमें प्रिंटेड टाइप का बना हुआ था, तो बहुत सुंदर लगा मुझे। और बहुत अच्छा अच्छा यहाँ हिबिस्कस था, लेकिन मैं ज़्यादा नहीं ले पाई क्योंकि हम लोग को वीडियो लेते लेते बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया। तो कुछ ही पौधे को मैं ली, लेकिन सोची कि गई हूँ तो थोड़ा सा वीडियो आप लोगों को दिखा देती हूँ जितना भी ली हूँ। देखिए ये पंचमुखी हिबिस्कस था और इधर चिली हिबिस्कस था, तो पंचमुखी हिबिस्कस तो मैं ली हूँ। ये पिंक वीडियो में दिख रहा है फ्रेंड्स, एकदम बिल्कुल मैरून कलर है इसका। तो मैं लेकर आई हूँ एक पौधा, बहुत प्यारा कलर है और मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मेरे पास सारे हिबिस्कस था लेकिन ये कलर नहीं था तो मैं एक ले ली। और भी कुछ कुछ लाई हूँ, मैं दूसरे वीडियो में आप लोग को दिखाऊंगी। और देखिए इधर कितना ज़्यादा पौधा लगा हुआ है और यहीं से कटिंग लगा लगा के ये लोग देते हैं। और इधर काफ़ी सीडलिंग भी हुआ है। ये सरकारी nursery है और यहाँ पौधा का रेट बिल्कुल सही है। देखिए बहुत अच्छा इधर का नज़ारा है, एकदम देखने लायक है। बहुत मैं नहीं ले पाई हूँ फ्रेंड्स, एक ही पार्ट है। देखिए इधर सीडलिंग हुआ है, सारे वेजिटेबल और सारे फ्रूट, विंटर फ्लावर सबका सीडलिंग हुआ है इधर। देखिए जो थोड़ा सा दिखाई दे रहा है वही मैं ले रही हूँ, आप लोग खुद से समझ लीजिएगा जो पौधा जैसे है। और रेट भी बिल्कुल सही है, जितने भी विंटर फ्लावर हैं सबका 20-20 रेट है और सेपलिंग 5-5 रुपीज़ करके है। तो मैं ज़्यादा नहीं ले पाई, सेपलिंग तो बिल्कुल नहीं ले पाई, लेकिन कुछ कुछ पौधा परमानेंट फ्लावर लेकर आई हूँ। फ्रेंड्स मैं गई थी विंटर फ्लावर लेने, लेकिन लेकर आई, वो मैं आप लोग को अगले वीडियो में share करूँगी। और यहाँ का रेट बहुत अच्छा है, क्योंकि सबसे अच्छा बात है कि फ़िक्स रेट है, किसी के लिए ना कम है ना ज़्यादा है, तो ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट है। तो इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगा। लेकिन आज मैं ज़्यादा नहीं ले पाई हूँ। सेकुलेंट का भी काफ़ी वेराइटीज़ था तो मैं ज़्यादा नहीं ले पाई हूँ, कुछ कुछ लेकर आई हूँ, वो मैं दिखाऊंगी। और देखिए इधर अब इधर ही सीडलिंग हुए हैं। और देखिए बिल्कुल जंगल है और अब अंधेरा शुरू हो गया है, तो मैं ज़्यादा नहीं ले पाई हूँ। ब्राइटनेस ऑन करने के बाद भी नहीं दिखा है मुझे, तो मैं बाद में छोड़ दी। जो पहले थोड़ा सा ली थी वही सब है। देखिए इधर कितना अच्छा सब शो प्लांट लगा हुआ है। इधर भी हिबिस्कस है और ड्रेसिना का भी काफ़ी है, सिंगोनियम, बहुत सारा फ्लावर है। देखिए प्लम्बागो बहुत ज़्यादा बड़ा प्लांट है इसका। और आगे में सब विंटर फ्लावर लगे हुए हैं। देखिए ब्लीडिंग हार्ट बहुत सारा है। ब्लीडिंग हार्ट भी मुझे लेना था लेकिन अंधेरा के चलते वो लोग नहीं दे पाए मुझे, तो कुछ कुछ प्लांट लेकर मैं आ गई। और इधर देखिए सारे सेपलिंग लगे हुए हैं। और इधर देखिए ये ग्रो बैग में जो रखे हुए हैं पौधे विंटर का, सब 20-20 में है। जो भी आप पौधे लीजिए सब 20-20 में मिलते हैं। ये सब मोर पंखी बड़े बड़े ये लोग सो प्लांट लगा के रखे हैं। और देखिए इधर जाफरी मेरीगोल्ड है, तो मैं इसका भी लेकर आई हूँ, मैं दिखाऊंगी। बहुत अच्छा रेट है फ्रेंड्स। और देखिए सारे शो प्लांट है यहाँ पर और बहुत बड़ा nursery है। तो आगे से मैं यहीं आकर पौधा लूँगी। थोड़ा सा मेरे घर से दूर है लेकिन बहुत अच्छा है।
अगर आप किसी के साथ जाते हैं तो आराम से जाके ले सकते हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। कुछ कुछ ही पॉइंट मैं ली हूँ। और इधर है देखिए स्पाइडर प्लांट और बहुत सारा प्लांट है, मुझे बहुत का नाम भी मुझे नहीं मालूम है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, पूरे लोग अच्छा से सजा के रखे हैं बेड बना के। और देखिए बहुत सुंदर लग रहा है, अंधेरा है फिर भी अच्छा लग रहा है। देखिए लड्डू मेरीगोल्ड काफ़ी लगे हुए हैं और इधर पिटूनिया भी है, मिर्च का पौधा है, बहुत सारा पौधा है। देखिए सब मेरीगोल्ड का ज़्यादा है और पिटूनिया अभी ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं है। विंटर फ्लावर सब सेपलिंग ही है और मेरीगोल्ड का बड़ा बड़ा प्लांट है, तो बहुत अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स। और दूसरे साइड रोज़ का भी काफ़ी कलेक्शन है, तो रोज़ भी मैं ले जाऊंगी। रोज़ तो ऐसा फ्लावर है फ्रेंड्स जो किसको नहीं पसंद होगा, सभी को रोज़ पसंद है। तो मुझे भी एक रोज़ लेना है क्योंकि रोज़ से तो मन ही नहीं भरता है। ऐसे मेरे पास दो ही प्लांट है, तो एक मैं और रोज़ लूँगी। और देखिए इधर बहुत सारा प्लांट है, अभी हैंगिंग बास्केट भी है, सीमेंट पॉट भी है, सारे फर्टिलाइज़र भी है, बहुत कुछ है और मिट्टी का पॉट भी है। और देखिए ये लोग बहुत अच्छे से सभी सो प्लांट को सजा के रखे हैं और बिगोनिया भी है, डेंटस भी है, सारे प्लांट है। देखिए बहुत चीज़ है, जो भी आपको चाहिए सब यहाँ मिल जाएगा। और मैं भी कुछ लेकर जा रही हूँ।
फ्रेंड्स, अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ like share subscribe ज़रूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। Thank you.